हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं Clearfix utility के बारे में। बेसिकली इसका इस्तेमाल किया जाता है क्लियर करने के लिए फ्लोटेड कंटेंट को। अब इससे मेरा मतलब क्या है ये मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। अब उसके लिए हमें पहले थोड़ा बहुत कोड लिखना पड़ेगा, तो चलते हैं और पहले कोड लिख देते हैं थोड़ा बहुत। तो यहाँ पर मैंने ना ये जो अपना बेसिक स्टार्टर टेम्पलेट होता है ना, ये ला करके रखा है और बस यहाँ पर से ये हेलो वर्ल्ड वाला जो हेडिंग होता है वो निकाल दिया, ठीक है। बाकी मैंने ज्यादा कुछ किया नहीं, वही वो जो स्टार्टर टेम्पलेट होता है अपना इंट्रोडक्शन में वही उठा करके लाया हूँ, ठीक है। सिंपल सी बात है ना। यहाँ पर अब मैं क्या करूंगा देखो, ठीक है, ध्यान से देखना। तो यहाँ पे मैं बनाऊंगा एक डिव, ठीक है, एक डिव बना दिया, उसके अंदर एक और डिव बना दूंगा मैं और इसमें लिखूंगा, मैं इसमें लिखूंगा this is some content in the div, ठीक है, ये लिख दिया मैंने this is some content in the div. और एक और डिव बना लूंगा मैं, डिव बना लेते हैं हम लोग, this is some, some more content in the div, ठीक है, ये लिख दिया। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो डिव आ रहे हैं एक के नीचे एक आ रहे हैं, राइट। तो हम लोग जरा क्या करते हैं यहाँ पर ना फ्लोट कर देते हैं। मैं ऐड कर दूंगा क्लास फ्लोट डैश स्टार्ट कर दूंगा इसको, और इसको कर दूंगा फ्लोट डैश एंड, राइट। तो कर देते हैं जरा class float dash end, right. अब मैं ये फ्लोट डैश एंड करने के पहले ना एक चीज और करना चाहूंगा, इस डिव को देना चाहूंगा क्लास, मैं दूंगा इसे बैकग्राउंड कलर, ठीक है, बीजी प्राइमरी हम लोग कर देते हैं, ओके। तो आप लोग देख सकते हो बैकग्राउंड कलर डालने के बाद में यहाँ पर ये हमें कुछ ऐसा नजर आ रहा है। और मैं क्या कर देता हूं, जरा यहाँ पर कर देता हूं फ्लोट डैश एंड, बट अब आप लोग देख सकते हो बैकग्राउंड कलर चला गया। तो यहां पर ये क्या हो गया है, बैकग्राउंड कलर जो आना था वो आया नहीं। अब उसके वजह से क्या लग रहा है कि ये एक अलग कुछ तो भी है और ये एक अलग कुछ तो भी है, जबकि ऐसा नहीं है, राइट। ये किसी एक पेरेंट के चिल्ड्रन से, right, these belongs to this particular div, right, simple सी बात है ना। बट यहां पर तो वो दिख ही नहीं रहा। तो यहां पर हम लोग Clearfix को ऐड करके, Clearfix जो यूटिलिटी है हमारे पास, Clearfix क्लास है, उसको ऐड करके हम लोग इस चीज को फिक्स कर सकते हैं, राइट, और वो भी बड़े आसानी से। तो यहां पर सिंपली मैं डाल दूंगा Clearfix, राइट। और जैसे ही मैंने ये कर दिया, आप लोग देख सकते हो कि अभी ये जो हमारा लेआउट था, ये जो हमारे डिव थे जो फ्लोट लेफ्ट फ्लोट राइट कर रखे थे, तब भी ये अलग-अलग लग रहे थे। अब ये एक एलिमेंट का पार्ट बन चुके हैं, right, and still they are floating. This is how you use the Clearfix to fix this thing, right. बहुत ज्यादा सिंपल, बहुत ज्यादा आसान और बहुत ज्यादा यूजफुल सी ये चीज है। आप लोग इसे बड़े आसानी से इंप्लीमेंट कर सकते हो wherever you want, right, wherever you need. Basically आपको इसकी जरूरत ऐसे कुछ सिचुएशंस में पड़ेगी जब आप लोग चीजों को फ्लोट तो कर रहे हो बट उसकी वजह से चीजें बिखर जा रही है, राइट। तब चीजों को जरा इकट्ठा लाने के लिए आप इसका यूज डेफिनेटली करोगे, राइट। तो ये काफी आसानी से Clearfix hack आप लोग Bootstrap के जरिए कर सकते हो, राइट। बहुत ज्यादा इजी है ये चीज। आप लोग अगर सीएसएस में करना चाहो तो सीएसएस में भी बड़े आसानी से ये चीज अचीव की जा सकती है। तो मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को ये Clearfix hack जो है वो समझ में आ गया होगा और आप लोग इसका डेफिनेटली उपयोग करना चाहेंगे जहां पर भी आपको जरूरत पड़ती है, राइट।
अगर आपको यहाँ पर कोई भी प्रकार की दिक्कत है, क्योंकि हो सकता है ये चीज बहुत ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, क्योंकि यहाँ पर देखो हमने क्या किया है, बेसिकली आप आइडिया को समझ लो, राइट, बाकी सारी चीजें यहाँ पर फॉलो करेंगी, बस आइडिया को समझ लो क्या है। हमने यहाँ पर Clearfix जब नहीं ऐड किया था तब यहाँ पर सिचुएशन देखो कैसी थी। हमारा ये जो कंटेंट है वो फ्लोट स्टार्ट कर रहा है, ये जो कंटेंट है वो फ्लोट एंड कर रहा है, राइट, दोनों अपनी अपनी जगह पर है। But what about the background colour जो हमने यहाँ पर इसको दे रखा है वो तो आ ही नहीं रहा, जिसकी वजह से हमारा ये जो पूरा का पूरा कंटेंट है, पूरा का पूरा लेआउट जो हमने बनाया है, ये ब्रोकन लग रहा है, राइट। तो बेसिकली अगर बात की जाए तो ये दोनों एलिमेंट्स एक साथ होके भी टूटे हुए लग रहे हैं। दैट्स वाई हम लोगों ने क्या किया, फटाफट यहाँ पे आए, Clearfix ऐड कर दिया और चीजों को सुधार दिया। अब ये दोनों एलिमेंट्स जो है वो एटलीस्ट पास पास लग रहे हैं, मतलब एक ही एलिमेंट के अंदर लग रहे हैं, right, this is the thing. तो यहाँ पर बेसिकली ये आइडिया को आप लोग ध्यान में रखो, राइट, बाकी सारी चीजें फॉलो करेंगी। और अगर अभी भी आपको कोई भी दिक्कत है तो आप लोग थोड़ा बहुत एक्सप्लोर करो चीजों को, ताकि ज्यादा अच्छे से समझ पाओ। ट्राई करो मैन्युअली देखने का कि मैन्युअली हम लोग सीएसएस के थ्रू कैसे ऐड कर सकते हैं Clearfix को, राइट, तो आपको और भी ज्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगा। तो हम लोग फिलहाल आगे बढ़ते हैं और भी चीजों को एक्सप्लोर करते हैं।